नमस्कार दोस्तों, आज हमारे पास 21 इंच की एक अल्ट्रा स्लिम टीवी आई है और ये जो अल्ट्रा स्लिम आप देख रहे हैं इसमें क्या फॉल्ट है, चलिए हम इस पे पावर लगा के देखते हैं। तो चलिए हम पावर लगा चुके हैं और टीवी स्क्रीन पर देख सकते हैं इसमें नो पावर की प्रॉब्लम दिखाई दे रही है। तो चलिए दोस्तों इसे हम ओपन करते हैं और देखते हैं इस टीवी पर क्या प्रॉब्लम हुई है। तो इससे पहले आप सभी से हमारी छोटी सी निवेदन है, वीडियो को अंत तक देखिए, अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को भी लाइक कर दीजिए। तो सबसे पहले चलिए हम ओपन करते हैं टीवी को और देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम हुई है। तो टीवी को हम ओपन कर चुके हैं। अब इसका जो सर्किट बोर्ड है इसे हमें बाहर निकालना है और देखना है किस जगह ये से फॉल्ट हुई है। तो जो छोटे-छोटे वायर होती है उसे हमें जो है खोल देना है सर्किट बोर्ड से, ठीक है। इस तरह से खोल देना है और सर्किट बोर्ड को हम इस तरह से रखेंगे और इसमें हम फिर से पावर देंगे। और सर्किट बोर्ड की जो 110 की सप्लाई होती है उस सप्लाई को हमें चेक करना है, हमारी सप्लाई कहाँ से कहाँ तक पहुँचती है और किस जगह से फॉल्ट हुई है। तो चलिए हम बारीकी से समझेंगे दोस्तों। और एक हाथ से हम मोबाइल फ़ोन को पकड़ के रखे हैं, अगर किसी भी पार्ट्स को हम अच्छी तरह से दिखा नहीं पाए तो आप कमेंट सेक्शन पर भी कमेंट के ज़रिए आप पूछ सकते हैं। तो यहाँ हमें पावर लगा लेना है फिर से, और ये प्लग जो है दोस्तों हम इसमें पावर को कनेक्ट कर देते हैं। ये पावर लग चुका है और हम बल्ब के साथ सीरीज के साथ हम इसको कनेक्ट करके रखें हैं, ठीक है। और यहाँ चलिए अब मल्टीमीटर को जो है ढाई सौ की रेंज पर हम सेट कर लेंगे और एक प्रोब को हम ग्राउंड कर देंगे, ठीक है। एक जो काला वायर है दोस्तों इसको हम ग्राउंड कर देंगे, कहीं से भी हम ग्राउंड ले सकते हैं। तो यहाँ हम जो है तो देख सकते हैं हम जो काला वायर है इसे हम ग्राउंड में सेट कर चुके हैं। तो अब जो है दोस्तों हमें टीवी पर फिर से दोबारा लाइन देना है। चलिए हम पावर फिर से हम लगा लेते हैं। तो टीवी पर हम पावर दे चुके हैं। तो जैसे कि हम पहले भी बता चुके हैं, एक हाथ से हम मोबाइल फ़ोन को पकड़ के रखे हैं और दूसरे हाथ से ही हम आप सबको दिखाने की कोशिश करते हैं। तो जैसे कि मल्टीमीटर को हम ढाई सौ की रेंज पर हम इसे सेट कर चुके हैं और ग्राउंड जो है दोस्तों बॉडी पर हम कनेक्ट करके रखे हैं। अब हमें क्या चेक करना है, इसमें 110 वोल्ट की जो सप्लाई होती है उसे सबसे पहले हमें चेक करके देखना है। तो चॉपर से पहले जो कनेक्शन निकलता है यहाँ देख सकते हैं दोस्तों, और यहाँ से ही हमारी चॉपर की जो कनेक्शन है यहाँ तक आई है और यहाँ से एक डायोड के जरिए हमें 110 वोल्ट की सप्लाई यहाँ मिलता है।
एक डायोड के ज़रिए हमें 110 वोल्ट की सप्लाई इसमें आती है, ठीक है। तो यहाँ 110 वोल्ट की जो सप्लाई मिलनी चाहिए, देख सकते हैं कांटे पर, यहाँ तो 110 वोल्ट की जगह हमें कोई भी सप्लाई देखने को अभी तक नहीं मिला है, ठीक है। तो दोस्तों जब टीवी पर हमारी 110 वोल्ट की सप्लाई आ जाती है तभी हमारी टीवी जो है दोस्तों स्टार्ट हो जाती है। तो यहाँ टीवी पर हमारी 110 की सप्लाई भी ड्रॉप दिखाई दे रही है और यहाँ जो एक 24 वोल्ट की सप्लाई है जो बाकी वर्टिकल सेक्शन के लिए, यहाँ भी सप्लाई हमें ज़ीरो देखने को मिल रहा है। और एक 12 वोल्ट की सप्लाई है वो भी हमें ज़ीरो देखने को मिलता है। और एक 16 वोल्ट की सप्लाई है जो कि साउंड आईसी के लिए ये कनेक्शन बनाई हुई है, यहाँ भी सप्लाई हमारी ज़ीरो सप्लाई देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों जब हमारी पूरी सप्लाई अभी डेड प्रॉब्लम में है तो इस तरह की प्रॉब्लम जब हमारी टीवी फीड पर आती है तो हमें क्या चेक करना है। सबसे पहले दोस्तों हमें मेन कैपेसिटर जो है दोस्तों, मेन कैपेसिटर पर हमें कनेक्शन को देखना जाए। अगर मेन कैपेसिटर पर हमारी साढ़े चार सौ वोल्ट के करीब हमें आ जाती है तो टीवी हमारी स्टार्ट होने के लिए दोस्तों चौपर से कनेक्शन हमें एक यहाँ ट्रांजिस्टर या तो दोस्तों एसटीआर लगा हुआ रहता है, ठीक है। तो इस एसटीआर के थ्रू हमें चौपार से कनेक्शन 110 वोल्ट की सप्लाई, 24 वोल्ट, 12 वोल्ट और 16 वोल्ट की सप्लाई को भेजा जाता है, तब जाके हमारी टीवी स्टार्ट होती है। तो दोस्तों सबसे पहले हमें क्या, सबसे पहले हमें कैपेसिटर पर सप्लाई को हमें चेक करना है। तो कैपेसिटर पर हमारी सप्लाई यहाँ भी पहुँच नहीं रही है, देख सकते हैं यहाँ भी सप्लाई हमारी नहीं पहुँच रही है, देख सकते हैं। तो दोस्तों अगर कैपेसिटर तक भी हमारी कनेक्शन नहीं आ रही है, सप्लाई नहीं आ रही है, फिर भी हमें क्या चेक करना है। तो चलिए दोस्तों हम चेक करके दिखाते हैं। सबसे पहले सर्किट बोर्ड को हमें ध्यान से देखना है, अगर कहीं भी फ्यूज कटी होगी, पीएफ कटी होगी, या तो दोस्तों यहाँ एक चौपा ट्रांसफार्मर लगा हुआ रहता है छोटा सा, यहाँ भी प्रॉब्लम हो सकती है। अगर यहाँ से भी प्रॉब्लम होती है तो फिर भी हमारी टीवी स्टार्ट नहीं होगी। तो चलिए अब जो है दोस्तों हम फिर से हम पावर को डिस्कनेक्ट कर देते हैं और सर्किट बोर्ड को हम फिर से अच्छी तरह से देखते हैं इसमें कहाँ से प्रॉब्लम हुआ है। तो सर्किट बोर्ड पर देख सकते हैं, सर्किट बोर्ड को हम पहले नहीं देखे थे और अभी देख रहे हैं दोस्तों यहाँ जो है फ्यूज भी कटा हुआ है, जिसके कारण हमारी सप्लाई जो है दोस्तों आगे नहीं जा रही है। तो दोस्तों फ्यूज भी कटी हुई है और कैपेसिटर भी फूटा हुआ देख सकते हैं। यही प्रॉब्लम है जिसके कारण टीवी हमारी स्टार्ट नहीं हो रही है और नो पावर की प्रॉब्लम यहीं से जनरेट हुआ है। तो चलिए हम सबसे पहले फ्यूज को लगाते हैं और इस कैपेसिटर को भी चेंज करके दूसरा लगा के एक बार टीवी को हम स्टार्ट करके देखते हैं। तो, तो दोस्तों हम फ्यूज को नया लगा चुके हैं। अब चलिए कि इस कैपेसिटर को हम चेंज करते हैं और सेम वैल्यू का हमारे पास नया नहीं है दोस्तों, और इसकी जगह हम पुराना सर्किट बोर्ड से किसी से भी खोल करके हम इसमें सेट करने की कोशिश करते हैं और देखते हैं दोस्तों टीवी पर फिर से हम पावर दे करके।
तो चलिए हम पीसीबी बोर्ड को भी सेट कर चुके हैं और देख सकते हैं कैपेसिटर भी लगा चुके हैं, कैपेसिटर लग चुका है, फ्यूज भी लग चुका है, सब लगा चुके हैं। अब चलिए हम थोड़ी सी फास्टली कर लेते हैं दोस्तों, क्योंकि अभी हो चुका है। चलिए फिर से हम दोबारा पावर कनेक्शन करते हैं और देखते हैं इसमें पावर आती है या नहीं। तो दोस्तों झट से मार चुका है करंट और देख सकते हैं ये एस टी से हमारी थोड़ी सी आवाज़ आ रही है और पावर भी आ चुकी है। चलिए स्क्रीन पर जाते हैं और देखते हैं। तो ए भी का भी सिंबल आ चुका है, देख सकते हैं। ये छोटा सा इन्फॉर्मेशन था आप सबके लिए। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को भी लाइक करना ना भूलेंगे। तो मिलते हैं ऐसे ही नए टॉपिक लेकर के, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। Thank you for watching video.